नाउ स्टूडेंट्स देखिए ये डाउट है, एजर्शन में दिया है for any acute angle theta the value of sine theta can not be greater than 1, और रीजन में दिया है आपको hypotenuse is the longest side in any right angle triangle. देखिए बच्चों, सबसे पहले इस क्वेश्चन में डाउट क्यों आ रहा है और ये कहाँ से पूछा गया है तो वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर बच्चों इन्होंने बोला है for any acute angle theta. अच्छा रुक जाओ, मैं आपको बताता हूँ ये सवाल उन्होंने पूछा क्यों है और कंफ्यूजन क्यों आ रहा है। यहाँ से देखिए, आप अपनी एनसीईआरटी बुक बच्चों ओपन करोगे ना तो यहाँ पे एक डिस्कशन किया गया है। कौन सा डिस्कशन है? ये वाला टॉपिक। देखिए यहाँ पर देखिए trigonometric ratios of 0 and 90 के बारे में यहाँ डिस्कशन किया हुआ है, तो ये मैं आपको भी थोड़ा सा बताऊंगा यहाँ पर, ठीक है, ओके, ये मैं आपको भी थोड़ा सा बताऊंगा यहाँ पर। अब आप देखिए बच्चों यहाँ पर, यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्वेश्चन दिया है तो उस क्वेश्चन में क्या कोई कंडीशन आपको दी है, वो देखिए कंडीशन क्या है, for any acute angle theta, ठीक है। थीटा क्या है, कोई एक्यूट एंगल है, तो कंडीशन क्या है, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन मिले तो सबसे पहले आपको कंडीशन को ध्यान में रखते हुए आंसर करना है। तो बच्चों कंडीशन है क्या, थीटा जो है वो एनी एक्यूट एंगल है, एनी एक्यूट एंगल है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। एक्यूट एंगल क्या होता है आपका, 90 से छोटे जो होंगे, है ना, 0 और 90 के बीच वाले जो एंगल है वो आपके क्या है, एक्यूट एंगल है, ठीक है ना। और हम class10 में, तो अकॉर्डिंग टू class10 में इस क्वेश्चन को करूंगा तो class10 में जो एंगल्स हैं वो एक्यूट एंगल्स के लिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज आपको निकाल, निकलवाए गए हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो आपने देखा भी होगा कि थीटा आपका 0 है, ठीक, फिर यहाँ थीटा आपका 30 डिग्री था, फिर 45 था, फिर 60 था, फिर 90 था, और वैल्यूज आपको याद होंगी, ठीक है। यानी कि साइन 0 आपका 0 था, साइन 31 अपॉइंट टू था, साइन 41 बाई रूट टू था, और साइन 60 रूट थ्री बाई टू था, और साइन 90 आपका 1 था। अब देखो एनसीईआरटी क्या डिस्कशन करती है, इसका आंसर आप कैसे करोगे मैं आपको बताता हूँ। देखो एनसीईआरटी ने बोला कि अगर हमारे पास कोई ट्राइंगल है बच्चों, मान लीजिए एबीसी, ये देखिए, ठीक है, मैं एक काम करता हूँ, मैं थोड़ा सा एनसीईआरटी वाले पिक्चर पे ही चलता हूँ, ठीक है, और अब आप सोचिएगा इसके बारे में। यहाँ पर आइए जरा, देखिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहले इस डायग्राम को देखिए, इस डायग्राम में क्या हो रहा है देखिए, इस डायग्राम में देखिए बच्चों क्या हो रहा है यहाँ पर, देखिए ये एक्यूट एंगल है, मान लो थीटा। अब हमने क्या किया, अभी हम थीटा को कम करते जा रहे हैं, तो थीटा को आप कम कैसे करोगे बताओ, डिक्रीज कर रहे हो थीटा को कैसे, ये एसी ऐसे आ जाएगा तो थीटा अब और कम हो गया, ये एसी ऐसे आ जाएगा तो थीटा अब और कम हो गया, ये एसी ऐसे आ जाएगा तो थीटा अब और कम हो गया, और ये एसी ऐसे आ जाएगा तो थीटा अब और कम हो गया। तो आप क्या देख रहे हो धीरे धीरे बच्चों, धीरे धीरे आप क्या देख रहे हो, धीरे धीरे आप ये देख रहे हो कि बीसी की लेंथ यहाँ डिक्रीज हो रही है। ये देखिए BC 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 decrease हो रहा है, ये देखिए बीसी इस तरीके से डिक्रीज हो रहा है, ठीक। और फाइनली क्या हो जाएगा बच्चों यहाँ पर, फाइनली जब ये थीटा जीरो हो जाएगा, यहाँ पर जब थीटा कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री हो जाएगा, तो ये एसी इस तरीके से एबी के साथ कोइंसाइड कर जाएगा, यानी कि सी वाला पॉइंट कहाँ आ जाएगा, बी पे, है ना। तो एसी की लेंथ एबी के इक्वल हो जाएगी। यहाँ पर क्या हो गया, AC is equal to AB हो गया, ये चीज़ हो गई।
ठीक, करेक्ट। अब अगर ये वाले प्रोसेस में, इसमें मैं यहाँ से यहाँ गया हूँ, यहाँ से मैंने यहाँ मूव किया हुआ है, ठीक, यहाँ से यहाँ मूव किया। अब आपको एक बात पता है क्या कि जो sine theta होता है बच्चों, इतना तो आपको पता होगा कि sine theta जो होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो। क्या होता है बताइए, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो, यही होता है ना, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपो, परपेंडिकुलर और हाइपो का जो रेशियो होता है Hypotenuse का, वही sine theta होता है। तो sine theta का जो वैल्यू होगा वो ऐसे आएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो से आएगा। आप समझो ना, जब आप यहाँ से यहाँ मूव कर रहे हो इस तरीके से, तो ध्यान दो एंगल तो एक्यूट है, ये 90 से कम है, ये भी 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 90 से कम है, ठीक। तो इस तरीके से, करेक्ट। तो अगर आप यहाँ से यहाँ मूव कर रहे हो बच्चों, तो आपका जो परपेंडिकुलर है, ये देखिए परपेंडिकुलर ये छोटा होता चला जा रहा है, करेक्ट, परपेंडिकुलर आपका छोटा होता चला जा रहा है, ठीक है ना। तो अब कुछ भी हो, खास बात यह है कि परपेंडिकुलर हमेशा आपका हाइपो से छोटा होगा, ठीक, पक्का भाई, ये तो आपको पता है ना, कोई भी ट्रायंगल है, ये वाला जो ट्रायंगल है इसमें जो हाइपो है आपका वो बड़ा हो जाएगा, यानी कि एसी का जो लेंथ है वो ग्रेटर है किससे, परपेंडिकुलर से। भाई ये परपेंडिकुलर है ना, theta के सामने वाला ये परपेंडिकुलर है आपका, ठीक, और ये क्या आपका हाइपो है, करेक्ट, ओके, इस तरीके से। तो एसी जो कि हाइपो है आपका वो ऑलवेज परपेंडिकुलर से बड़ा है, ग्रेटर है, ठीक, चेक कर लो, ठीक। ये देखिए यहाँ पर फिर से देखिए बच्चों ध्यान से, ये जो एसी है, ठीक, अभी भी इस ट्राइंगल हमने क्या किया, theta को थोड़ा सा डिक्रीज कर दिया, अभी भी जो एसी है वो आपका परपेंडिकुलर, बस आपको क्योंकि trigonometric ratio sine theta perpendicular upon hypo होता है ना, तो आपको बस इसके बारे में देखो, ये परपेंडिकुलर है और ये हाइपो है, तो अभी भी हाइपो किससे ग्रेटर है बताइए, परपेंडिकुलर बीसी से, और अभी भी ये जो हाइपो है ये किससे ग्रेटर है बताइए, परपेंडिकुलर बीसी से, ठीक। अभी भी ये हाइपो जो है परपेंडिकुलर, आपको पता है किसी भी ट्रायंगल में हाइपो सबसे बड़ा साइड होता है भाई, सीधी सी बात है, तो ये हाइपो पक्का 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 श्योरली ये परपेंडिकुलर से बड़ा होगा, ठीक है। ये देखिए आप कहीं पर भी आ जाइए, ये देखिए आप कहीं पर भी आ जाइए, यहाँ पर भी ए सी बी सी से बड़ा है, ठीक है ना, इस तरीके से, करेक्ट। और यहाँ पे तो बी सी लगभग जीरो हो गया, यानी कि यहाँ पर भी ए सी बी सी से <laughs> बड़ा ही है। अब एग्जैक्टली बी सी जीरो नहीं होगा, आप इस कंडीशन को थोड़ा इग्नोर भी कर सकते हो, लेकिन बस इतनी बात है कि हमेशा ए सी जो है बी सी से बड़ा ही होता है, पक्का है, श्योर है, ठीक। तो यानी कि अब आपका देखिए, आपको ये बेसिक मैथ तो आती है ना कि अगर हमारे पास डिनोमिनेटर बड़ा हो जाए, न्यूमरेटर छोटा हो जाए, ठीक, भाई हाइपो बड़ा है परपेंडिकुलर छोटा है, तो खुद सोचो। और एक चीज़ और, ये भी एक पॉजिटिव नंबर है और ये भी परपेंडिकुलर की लेंथ भी पॉजिटिव है, ये भी दोनों पॉजिटिव है, ठीक। तो अगर आपके पास कुछ ऐसा हो, मतलब जस्ट एग्जांपल बता रहा हूँ कि परपेंडिकुलर टू हो जाए, ठीक, और हाइपो फोर हो जाए, अरे भाई मान लो, है ना, ऊपर वाला नंबर छोटा और नीचे वाला बड़ा, यानी कि हाइपो बड़ा हो जाए, hypo is greater than perpendicular, तो आंसर क्या आएगा बताइए, वन अपॉइंट टू, यानी कि लेस देन वन आ रहा है, बताइए, ठीक। मान लो sine theta इतना आ रहा है इस तरीके से, ठीक। अब देखो sine theta हमने कहीं निकाला, तो मान लो कि आपके पास परपेंडिकुलर है थ्री, ठीक है, और बेस कितना है, सॉरी बेस कह रहा हूँ, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो, हाइपो कितना मान लो सेवन है, अरे भाई मान लो, मानने में क्या जा रहा है, हालाँकि ऐसे कॉम्बिनेशंस पता नहीं बनेंगे कि नहीं बनेंगे परपेंडिकुलर हाइपो के, लेकिन एक मैं हाइपोथेटिकल वैल्यू ले रहा हूँ। आप ये समझो, बस इतना आपको कंडीशन याद रखना है कि हर एक बार जो हाइपो है परपेंडिकुलर से बड़ा है, तो आपका जो भी आंसर आएगा वो पक्का वन से लेस होगा। चेक कर लीजिए, पक्का वो वन से लेस होगा। और यही क्वेश्चन में तो उन्होंने हमसे बोला था क्या कि <clears throat> आपका जो भी अगर theta acute angle है, अगर theta एक्यूट है तो चेक कर लो हर एक बार theta एक्यूट है, तो जब भी theta एक्यूट होता है तो आपको क्या देखने को मिलेगा, theta अगर एक्यूट है, अगर theta आपका क्या है acute angle है, तो आपको हमेशा ये देखने को मिलेगा कि जो sine theta होता है वो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो होता है, तो यहाँ पर ये हमेशा लेस देन वन ही तो देखने को मिलता है। और इसका रीजन ये हो रहा है, ये आंसर जो है पी बाय एच यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो, ये वन से छोटा क्यों आ रहा है भाई? ये वन से लेस इसीलिए तो आ रहा है क्योंकि हाइपो सबसे बड़ा साइड होता है, ठीक। Hypo is the largest side, hypo is the largest side, correct. भाई हम लोग class10 में हैं और class10 में हमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो ऐसे ही तो निकालने सिखाए गए हैं कि एक right angled triangle बना लो और sine theta निकाल लो या कॉस theta निकाल लो या टैन theta निकाल लो, जो निकालना है निकाल लो, ठीक है ना। ओके बच्चों, करेक्ट। तो हमने निकाल के देखा तो हर एक बार हमारी साइन की जो वैल्यू है पक्का वन से छोटा आ रहा है, पक्का। क्यों? क्योंकि हर एक बार डिनोमिनेटर बड़ा है और न्यूमरेटर छोटा है, डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमरेटर छोटा है, यानी कि hypo is the largest side होता है, इसीलिए भाई किसी भी ट्रायंगल में हाइपो सबसे बड़ा होता है, इसीलिए तो साइन का वैल्यू वन से कम आ रहा है, ठीक। अब सुनो, अभी आप इधर से इधर मूव कर रहे थे, अब आप इधर से इधर मूव कर लीजिए। यदि आप इधर से इधर मूव करेंगे, ठीक, यदि आप इधर से इधर मूव करेंगे, मतलब आप ऐसा भी सोच सकते हो कि अभी यहाँ theta जीरो है तो एसी को ऐसे थोड़ा करो तो एसी ऐसे आ जाएगा, तो theta बढ़ गया, ठीक। अब एसी को ऐसे करो तो theta और बढ़ गया, अब एसी को और करो मतलब अब आप theta इंक्रीज कर रहे हो, तो यदि आप theta इंक्रीज भी करते जाओगे, है theta हर एक बार acute angle ही, theta एक्यूट ही है यार, बस बढ़ा रहे हैं, ठीक। तो theta ये और theta ये, ऐसे करते करते आप एक ऐसी सिचुएशन पे भी अगर पहुँच जाओगे ना कि ये एसी ये ऐसे हो गया कि ये theta लगभग 90 हो गया, मतलब मैं आपको दिखा रहा हूं, पहले आप ये देख लो, पहले आप ये पिक्चर देख लो। अभी इधर से इधर हम जाएँगे, परेशान ना होइए। जब आप इधर से इधर जा रहे थे तो आपने क्या देखा कि sine theta हर एक बार वन से लेस है। अब देखो, अब हम रिवर्स डायरेक्शन में जाएँगे, यहाँ पर आओ, इधर आओ, ये देखो, अब हम रिवर्स डायरेक्शन में जाएँगे, मतलब अब हम theta को इंक्रीज कर रहे हैं धीरे धीरे। Theta को इंक्रीज कैसे कर रहे हैं वो आप देख लीजिए। ये अभी theta इतना है, ठीक, तो हमने एसी को ही हमने इधर कर दिया तो theta और बढ़ जाएगा, खुद दिमाग लगाइए। और यहाँ पे जो एंगल बन रहा था ये छोटा हो जाएगा, सी के पास सी एंगल छोटा हो जाएगा। अब हमने एसी को और इधर खिसका दिया है ना, एसी को मतलब पॉइंट ए को हम इधर खिसकाते चले जा रहे हैं, जैसे, जैसे कि कोई लेडर होती है, सीढ़ी होती है ना, तो सीढ़ी को आप इधर खिसका रहे हो, सीढ़ी को आप इधर खिसका रहे हो, सीढ़ी को आप इधर खिसका रहे हो, ठीक। तो ये theta और डिक्रीज हो जाएगा, लेकिन ये sorry, I am very sorry, I am very sorry, I am very sorry, ये theta और इंक्रीज हो जाएगा और ये एंगल सी वाला और डिक्रीज हो जाएगा। ये एंगल अब और डिक्रीज हो गया और यहाँ वाला theta और इंक्रीज हो गया। सोचो तो ए को अगर बी के बहुत पास ले आए तो कुछ ऐसी पिक्चर दिखाई पड़ेगी, कुछ ऐसी, मतलब ऐसा, बी यहाँ होगा और ए यहाँ होगा, तो ये ए भी तो 90 बना रहा होगा, यानी कि थीटा एंगल बढ़ते बढ़ते कितना हो गया होगा, 90, ठीक है। और ये वाला एंगल यहाँ पर, ये वाला एंगल सी वाला, ये वाला छोटा होते होते जीरो हो गया होगा, तो ये वाला एंगल जीरो हो गया होगा, ठीक, ओके, और ए 90 हो गया होगा, करेक्ट, ओके। तो ये चीज़ है। अब कुछ भी हुआ हो, अगर आप लास्ट वाले केस को छोड़ दो, क्योंकि लास्ट वाले केस में अगर आप sine theta लगाओगे तो थीटा आपका 90 हो गया है ना, तो sine 90 is equals to perpendicular upon hypo, तो परपेंडिकुलर क्या था आपका बीसी, और अपॉन में हाइपो, हाइपो क्या था आपका एसी। तो इस कंडीशन में जब ए बहुत ही बी के पास होगा तो ए और बी लगभग कोइंसाइड कर जाएँगे, और एसी की जो लेंथ होगी वो बीसी के इक्वल हो जाएगी। चेक कर लो, एसी बीसी के इक्वल हो जाएगा तो उस टाइम ये दोनों आपस में इक्वल होकर वन हो जाएगा, तभी तो sine 90 कितना होता है, वन होता है, ठीक, तभी तो sine 90 वन होता है। लेकिन जब आप क्या कर रहे हो, धीरे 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 आप थीटा को इंक्रीज कर रहे हो इस बार, ठीक है, ये थीटा को आप क्या कर रहे हो, इंक्रीज कर रहे हो, आप इस डायरेक्शन में आप जा रहे हो, तो जब थीटा को आप इंक्रीज कर रहे हो तो आप क्या देख रहे हो बताओ, करते रहो आप इंक्रीज, है तो एक्यूट ना, अरे भाई है तो एक्यूट, ये भी एक्यूट है, ये भी एक्यूट है, ये भी एक्यूट है, ठीक, ये भी एक्यूट है। तो हर एक बार अगर आप sine theta निकालोगे तो भाई निकालना तो वैसे ही पड़ेगा ना, कैसे, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो से ही तो निकालोगे, ठीक है। तो हर एक बार आंसर आपका लेस देन वन आएगा, क्योंकि किसी भी फिगर में आप देख लोगे तो आपका hypo is the largest side, hypo perpendicular से बड़ा है, हाइपो परपेंडिकुलर से बड़ा है, हाइपो परपेंडिकुलर से बड़ा है, यानी कि डिनोमिनेटर बड़ा है और न्यूमरेटर छोटा है। तो जब डिनोमिनेटर आपका बड़ा है और न्यूमरेटर छोटा है तो आंसर तो लेस देन वन आएगा ही, आंसर तो लेस देन वन आएगा ही, ठीक, बात समझ गए। तो ये चीज़ है, यानी कि sine theta की वैल्यू अगर थीटा एक्यूट है तो sine theta की वैल्यू वन से लेस क्यों आती है, क्योंकि hypotenuse is the largest side, hypotenuse हमेशा क्या होता है, लार्जेस्ट होता है। देखो लास्ट वाले केस की मैं बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि इस टाइम आपने ये एंगल 90 कर दिया ना, तो उस टाइम क्या हो गया, बीसी एसी के इक्वल हो गया, तो भाई sine theta is equal to one आ गया। उसने is equal to one वाली तो बात ही नहीं करी हमारे क्वेश्चन में, उसने बोला, उसने बोला if theta is acute, तो भाई वो हमारे जो क्वेश्चन दिया उसमें उसने sine 90 की बात नहीं करी है, बाकी सारे एंगल की बात करी, और ना ही उसने sine zero की बात करी जो मैंने पीछे करा था, sine zero zero होता है आपको पता है, ठीक है, sine zero zero होता है, और sine zero zero क्यों होता है वो आप चेक कर लो, मैं एक ट्रायंगल बना के दिखा देता हूँ। ये देखो कि अगर यहाँ आपका बी है, यहाँ सी है और यहाँ ए, तो ये ए सी ऐसे गिर जाएगा और ए बी और ए सी अलोंग आ जाएँगे, है ना, ये ऐसे ए और यहाँ बी और सी भी यहीं आ जाएगा, है ना। तो ए सी का लेंथ इस बार किसके इक्वल हो जाएगा, मतलब ऐसा कुछ हो जाएगा ना, sine theta ये वाले रेड कलर से जो लिखा है यहाँ पर sine theta यानी कि sine zero क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर कितना हो गया जीरो इसका, भाई बीसी खत्म हो जाएगा जब ये ऐसे गिर जाएगा और ये एंगल जीरो हो जाएगा ये वाला थीटा, तो बीसी खत्म हो जाएगा, बीसी खत्म हो जाएगा क्योंकि सी और बी कोइंसाइड कर जाएँगे, ठीक, तो ये जीरो आ जाएगा, परपेंडिकुलर जीरो और हाइपो कितना हो जाएगा एसी। अब हाइपो चाहे जो भी हो जीरो अपॉन समथिंग, सॉरी ये जीरो हो जाएगा ना, लेंथ परपेंडिकुलर का जीरो, जीरो अपॉन समथिंग क्या होता है, जीरो तो होता है। तो उसने ना जीरो वाले की बात नहीं करी, sorry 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 एक सेकंड, उसने जीरो वाले की बात नहीं करी, उसने बस जीरो और नाइन्टी के बीच वाले यानी कि उसने इन सारे एंगल्स की बात करी होगी।
जब theta acute होता है जीरो से 90 के बीच में, तो आपने देखा हर एक बार हाइपो इज ग्रेटर देन, ठीक है, हाइपो इज ग्रेटर देन क्या होता है, परपेंडिकुलर, तो डिनोमिनेटर बड़ा और न्यूमरेटर छोटा, तो आंसर वन से तो छोटा ही आएगा और पॉजिटिव ही आएगा, वन से छोटा और पॉजिटिव मतलब जीरो वन के बीच में ही आएगा वैल्यू साइन का, क्योंकि परपेंडिकुलर हाइपो दोनों ही पॉजिटिव वैल्यू है, पॉजिटिव अपॉन पॉजिटिव पॉजिटिव ही आएगा और वन से छोटा आएगा, पक्का समझ गए होगा आप, ठीक। तो चेक कर लो, चेक कर लो आप इंटरनेट पे इसका आंसर सर्च करोगे है ना, तो आपको उल्टे सीधे आंसर मिल सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से ये बिल्कुल सही बात इन्होंने लिखी हुई है। क्या, for any acute angle theta the value of sine theta can not be greater than one, सही बात है, वन से बड़ी हो नहीं सकती साइन theta की वैल्यू, क्योंकि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो होता है और आपको पता है कि hypo is always, hypo is always perpendicular से ग्रेटर है ना, तो डिनोमिनेटर बड़ा न्यूमरेटर छोटा, तो आंसर ओवरऑल साइन theta का लेस देन वन आएगा। फिर रीजन क्या दिया उसने, hypo is the longest side in any right angle triangle, तो सही बात तो है, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपो ही सबसे बड़ा होता है, तो हाइपो ही अगर सबसे बड़ा होता है तो वो हाइपो परपेंडिकुलर से भी बड़ा है, बेस से भी बड़ा हुआ है, और इसीलिए ऐसा होता है, मैंने करके तो दिखाया, ठीक। तो यानी कि बच्चों एजर्शन ट्रू है, रीजन भी ट्रू है, ठीक। तो बोथ एजर्शन रीजन ट्रू, और रीजन जो दिया वो बिल्कुल सही दिया है, रीजन एजर्शन को एक्सप्लेन करने में पूरी तरीके से कैपेबल है, बिल्कुल कैपेबल है यार, क्योंकि उसने theta बराबर जीरो पे तो बात ही नहीं करी यार, क्योंकि theta बराबर जीरो पे क्या होता है, क्या होता है, अभी दिखाया था क्या होता है theta बराबर जीरो पे। अगर तुम इसको theta को, ये theta को अगर तुम जीरो कर दोगे तो ये हाइपो बी ए बी के इक्वल हो जाता है, ये ऐसे गिर जाएगा और डायग्राम ऐसा आएगा, ए बी और यहीं पर सी आ जाएगा। जब theta जीरो है तो बी और सी कोइंसाइड कर जाएंगे, तो उस टाइम तो ए बी का लेंथ ए सी के इक्वल होगा, उस टाइम तो ए बी का लेंथ क्या होगा, ए सी के इक्वल होगा, लेकिन उसने theta बराबर जीरो पे बात ही नहीं करी यार, तो ये वाला केस ही नहीं लिया उसने। तो ये वाला केस अगर नहीं लेगा तो हर एक बार आपका जो हाइपो है वो हमेशा परपेंडिकुलर से बड़ा ही तो रहेगा, यानी कि हर एक बार हाइपो ही तो लॉन्गेस्ट साइड होगा ट्राइंगल में, ठीक है ना। इस कंडीशन में तो ट्राइंगल ही नहीं बनेगा। और उसने 90 वाले पे भी बात नहीं करी, वो भी मैंने आपको बताया, वो क्या कह रहा है पढ़ लो, acute angle की बात कर रहा है, तो 90 वाले केस पे क्या होगा, ये देखो ये बी है और ये सी है, ठीक। 90 वाले केस पे ए यहाँ कहीं आ जाएगा, बी के बहुत पास, और ये एंगल 90 हो जाएगा लगभग लगभग, ठीक। तो उस टाइम ए सी और बी सी कोइंसाइड कर जाएंगे, तो ए सी बराबर उस टाइम बी सी हो जाएगा, यानी कि हाइपो परपेंडिकुलर के इक्वल हो जाएगा, लेकिन theta बराबर 90 पे तो बात ही नहीं करी ना उसने। तो acute angle के लिए ये दोनों बातें इन्होंने सही लिखी हुई हैं और रीजन एजर्शन को अच्छी तरीके से समझा रहा है, ठीक। So both assertion reason are true and reason is the correct explanation of assertion. Option A, आप शायद इंटरनेट पे देखोगे ऑप्शन बी दिया हुआ है, लेकिन according to class10 option B is the, sorry option A is the correct option. Reason assertion को एक्सप्लेन कर रहा है, कंडीशन देखिए जरा उसने क्या लिखा है, acute angle. तो acute angle के लिए ये बात हमेशा ट्रू होती है और ये बात लगाते हुए साइन की वैल्यू वन से कम आएगी। I think आपको समझ में आ गया होगा।